लास्ट क्लास हमने कहां तक देख लिया था? final account में ये सारी चीजें हमने देख ली थी, जो कि आपको वीडियो प्ले स्टोर पे भी मिल गई होगी। आज हम स्टार्ट करेंगे इसके आगे फटाफट से। सब ठीक है ना? थोड़ा लेट हो गया, इसके बाद भी मेरी एक और क्लास है। चलो कोई बात नहीं, किसी दिन लंबी क्लास ले लेंगे। <coughs> चलिए स्टार्ट करते हैं। लास्ट क्लास में कहां तक कवर कर लिया था हमने? final account करने जा रहे थे। final account में हमने क्या देखा था कि सबसे पहले क्या करते हैं हम, जर्नल। जर्नल के बाद हम क्या करते हैं, लेजर। लेजर के बाद हम क्या देखते हैं, ट्रायल बैलेंस। और ट्रायल बैलेंस के बाद हमारा होता है ट्रेडिंग अकाउंट, और ट्रेडिंग के बाद प्रॉफिट एंड लॉस, ये इसी का पार्ट है बेसिकली, और एक बैलेंस शीट। आज सबका फॉर्मेट भी देखने वाले हैं। तो एक हमारा यहाँ पे देखा जाए तो ट्रेडिंग अकाउंट बनाने के लिए आप फटाफट से बताइए, ट्रेडिंग अकाउंट बनाने के लिए हमें किन किन खर्चों का ध्यान रखना होता है? तो जवाब है सर डायरेक्ट एक्सपेंस का। डायरेक्ट एक्सपेंस क्या होता है डिस्कस कर चुके हैं। जो न्यू स्टूडेंट है वो एप्लीकेशन के अंदर मैंने वीडियो डाल दिया है, वो वहां देख सकते हैं। इसके बाद अगली बात करते हैं हम ट्रायल P&L बनाने के लिए कौन से एक्सपेंस का यूज करते हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंस। ठीक है, हम इस पे ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, और बैलेंस शीट। चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं फॉर्मेट से कि हमें ट्रेडिंग अकाउंट कैसे बनाना है। ट्रेडिंग अकाउंट से हमारा क्या रिजल्ट निकलेगा, ग्रॉस प्रॉफिट या फिर gross loss. Profit and loss से क्या रिजल्ट निकलेगा, नेट प्रॉफिट या नेट लॉस। और बैलेंस शीट से एसेट्स लाइबिलिटी इक्वल हो जानी है। तो आज ट्रेडिंग अकाउंट हम कैसे बनाते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस कैसे बनाते हैं और बैलेंस शीट कैसे बनाते हैं, हम उसको देखते हैं आज। ठीक है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस। मेरे साथ साथ नोट करिएगा, आप भी मेरे साथ साथ नोट करिएगा।
ये हमारा trading and profit and loss account, और इसके नीचे ना for the year ending, visual नहीं है यहाँ पे, चलिए एक सेकेंड रुकिए, मैं थोड़ा विजुअल कर दूं इसको, ठीक है। फॉर the year ending, और यहाँ पे ना डेट लिखना है, ठीक है। जो मैंने ऊपर लिखा है trading account for the year ending और डेट लिखना है। अगर आप ये नहीं लिखोगे मार्क्स जरूर कट जाएंगे आपके। आपको इस सब छोटी छोटी बातों को बच्चे आपको ध्यान देना है, छोटी छोटी बातों को हम स्टार्टिंग से इसलिए मैं समझाते जा रहा हूं। यहाँ पे पर्टिकुलर, ये अमाउंट, पर्टिकुलर अमाउंट, ठीक है, ये आपको पूरा नोट करना है साथ के साथ। मैं इसे हटा देता हूं। इस साइड में हम बनाएंगे बैलेंस शीट। ओहो, लगता है कुछ ज्यादा ही बड़ा बना दिया मैंने। चलो, विजुअल होना चाहिए। एप्लीकेशन में शायद मे बी आपको क्वालिटी एनहांस करने का ऑप्शन अभी ना मिल रहा हो, तो मैंने डायरेक्ट यूट्यूब का लिंक दिया है, वहां जाएंगे तो आपकी क्वालिटी एनहांस हो जाएगी। जिसको विजुअल की प्रॉब्लम है, बस मेन वॉइस में देखना है आपने। इधर लिखेंगे बैलेंस शीट और इसके नीचे लिखा जाता है क्या, एज एट। अगर ये नहीं लिखेंगे 1 मार्क फिर डिडक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अब हमें क्वेश्चन करना कैसे है, नहीं करना है, मैं बता देता हूं आपको। मेरे पास कोई रजिस्टर है या नहीं है ये देखते हैं। चलिए, मेरे पास रजिस्टर तो नहीं है, एक बुक है मेरे पास, ठीक है, मैं बता देता हूं। देखो, आप सभी के पास कुछ इस टाइप का रजिस्टर होगा, एक ये पेज और एक ये पेज। जब भी final account का हम क्वेश्चन करेंगे तो इस वाले पूरे पेज पे ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस और इसका थोड़ा सा हिस्सा ऊपर भी रखेंगे, देख रहे हो ना यहाँ पे, और उसके नीचे बैलेंस शीट। हमेशा यही पेज होना चाहिए। इससे फायदा क्या मिलेगा हमें, ये पेज रहेगा तो हम क्या कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं। इधर लिखेंगे, इधर लिखेंगे, इधर बैलेंस शीट, टोटल सामने सामने दिखना चाहिए। कुछ बच्चे बड़े कंजूस होते हैं, यहां पे जगह बच गया ना अगर इतना सा, तो यहां भी बना देंगे वो ट्रेडिंग अकाउंट, अगले क्वेश्चन डाल देते हैं नेक्स्ट। तो ऐसा नहीं करना आपने, ठीक है ना। मैंने बहुत बच्चों को देखा है इतना सा पेज अगर बच गया तो उसे बहुत लगेगा यार इतना पेज बच रहा है, और वो देखा है कि फिर रद्दी में बेच देते हैं रजिस्टर ले जाके। तो आपने ऐसे नहीं करना, आपका एक पेज P&L के लिए और इतना हिस्सा और छोड़ देंगे P&L trading के लिए, ठीक है ना। और नीचे बैलेंस शीट, कैलकुलेशन, आपको कैलकुलेटर तो अलाउड ही है, तो कैलकुलेशन के लिए आप कहां जोड़ोगे घटाओगे। अब मैं बोल रहा हूं कैलकुलेटर अलाउड है तो बच्चे जबरदस्ती पेन से करेंगे। अगर आप 12th standard में थे, मैं बोलता था कैलकुलेटर मत यूज करो, कैलकुलेटर मत यूज करो, फिर भी आप मोबाइल फोन से कर लेते थे। अब कैलकुलेटर अलाउड है, और कैसा कैलकुलेटर लेना है आपको? आपको इस टाइप का कैलकुलेटर लेना है जिसके अंदर टैक्स का बटन ना हो, नहीं तो वो एग्जामिनर बाहर कर देगा। सिंपल कैलकुलेटर बाय करना है, ठीक है, कहीं भी मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाएगा। चलिए, यानी मेरा एक ये पेज है, ये पेज है, बैलेंस शीट और P&L। Trading account के लिए आपको 10 लाइनें छोड़नी है। ये मैंने 10 लाइनें छोड़ दी अपने ट्रेडिंग अकाउंट के लिए, 10 लाइनें ट्रेडिंग के लिए। देखो ये से ये हिस्सा ट्रेडिंग के लिए हो गया और इसके नीचे P&L में बनाने वाला हूं। जितना भी नीचे मेरे से बन सकता है मैं नीचे तक बनाऊंगा, और इधर लाइबिलिटी और इधर एसेट्स। सर ट्रेडिंग अकाउंट, और कुछ फॉर्मेट तो हमारा रहेगा फिक्स, इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना। फिर मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, सबसे पहले आपका पेज कैसे होना चाहिए, इस साइड ट्रेडिंग P&L और इस साइड बैलेंस शीट। कुछ अकाउंट हमारे कुछ अमाउंट फिक्स रहते हैं, जैसे opening stock to opening stock, ये क्या होता है ओपनिंग स्टॉक, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। और क्या फिक्स होता है, कैपिटल, जो आपने पहले सबसे टॉप पे ही लिखना है, कैपिटल इनसाइड में लिखना है ऑलवेज, ठीक है। और ओपनिंग स्टॉक के नीचे आपको लिखना है परचेज, परचेज, और परचेज में से क्या माइनस करेंगे हम, परचेज रिटर्न। अभी परचेज रिटर्न लिख देते हैं, चलो चलो लिख देते हैं, परचेज रिटर्न माइनस करेंगे, ये ब्रैकेट लगा दिया माइनस। परचेज रिटर्न का और भी नाम है, मैं यहां लिख देता हूं आपके लिए, परचेज रिटर्न, परचेज रिटर्न को ही हम रिटर्न, रिटर्न आउटवर्ड भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। परचेज रिटर्न को ही हम रिटर्न आउटवर्ड कहते हैं। चलिए, कुछ बच्चों का मैसेज आ रहा है, वीडियो सही से नहीं आ रहा।
अक्षय क्लियर वॉइस नहीं है, एक बार मैं भी चेक कर लूं।
ध्यान रखिए, ठीक है। परचेज रिटर्न को ही हम रिटर्न आउटवर्ड कहते हैं। चलिए, कुछ बच्चों का मैसेज आया है, वीडियो सही से नहीं आ रहा।
ओके, वॉइस क्लियर नहीं है। अब 2 मिनट रुकिए, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ क्या इशू है इसमें। थोड़ा मैंने वॉइस में सेटिंग तो करा था। अब चेक करिए, अब वॉइस क्लियर आ रही है आपको? फटाफट से जवाब दीजिए, वॉइस क्लियर है आपको? Abhishek Pandey, voice clear? Check करिए।
अब चेक करिए, आप वॉइस क्लियर आ रही है आपको?
ओके डन, ठीक है। चलिए वॉइस क्लियर है। तो मैं आपको क्या बता रहा था, शायद कुछ बच्चों ने ना सुना हो, मैं फिर दोबारा रिपीट कर देता हूं। और मैं बता रहा था आपको कि हमें एक ट्रेडिंग एंड बैलेंस शीट, हमारा trading and profit and loss इधर रहेगा, उसके साथ में बैलेंस शीट रहेगा, और कुछ चीजें हमें पहले से ही फिक्स करना होगा, लाइक ओपनिंग स्टॉक हमेशा यहाँ आएगा, उसके नीचे ही परचेज लिखना है, और परचेज हमेशा इन साइड में लिखना। अब पूछोगे सर हम क्यों लिखें इन साइड में, परचेज रिटर्न नहीं हुआ तो परचेज रिटर्न नहीं हुआ तो आप इसी के नीचे लाइन खींच के यहाँ डाल सकते हो, और परचेज रिटर्न इसमें से माइनस करेंगे, ठीक है। सेम ऐसे हमें बाय साइड में क्या लिखना होगा, बाय सेल्स, सेल्स, और फिर इसमें से हम माइनस क्या कर देंगे, सेल्स रिटर्न। मैं शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं थोड़ा से, सेल्स रिटर्न। अब सेल्स रिटर्न को क्या बोलते हैं हम, एक और नाम है सेल्स रिटर्न।
सेल्स रिटर्न को रिटर्न इनवर्ड भी बोला जाता है, रिटर्न इनवर्ड भी बोला जाता है। तो ये कुछ मैंने अमाउंट जो लिखा है और इसके नीचे टोटल। अब कुछ बच्चे पता ही क्या करते हैं, इसमें से माइनस करने के बाद यहां लिख देंगे, नहीं, इस लाइन के जस्ट यहां पे लिखना है माइनस करने के बाद। तो देखिए कुछ पॉइंट मैंने यहां फिक्स कर दिया, ये हर एक क्वेश्चन में होगा ही होगा, ईच एंड एवरी क्वेश्चन में ये होगा ही होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है और ना ही आपको कोई इसमें कंफ्यूज होना है। तो एग्जाम में क्या करना है, सबसे पहले फॉर्मेट बनाया, फॉर्मेट के ऊपर trading profit and loss year ending, और ये चीजें तो पहले आपका होगा ही होगा हर क्वेश्चन में, क्योंकि बिना सेल्स के क्वेश्चन नहीं हो सकता, बिना परचेज के क्वेश्चन नहीं हो सकता, और बिना कैपिटल के तो बिजनेस ही नहीं होगा। और सेल्स रिटर्न परचेज रिटर्न में भी पॉसिबल है कि हो भी सकता है और नहीं हो सकता, ठीक है। अब ट्रेडिंग अकाउंट बनाने के लिए आपको क्या बताया था, जल्दी जल्दी बताइए। ट्रेडिंग अकाउंट बनाने के लिए कौन से खर्चे, फैक्ट्री वाले डायरेक्ट एक्सपेंस। तो फैक्ट्री वाले ये साइड जो है ना, ये साइड हमारा खर्चा लिखा जाता है एक्सपेंस, और ये साइड जो है वो इनकम लिखा जाता है हमारा, ठीक है ना। तो हम यहाँ पे एक्सपेंस लिखते हैं। एक्सपेंस में कौन कौन से फैक्ट्री वाले, जैसे वेजेस। आप एक बिजनेसमैन सोचो खुद को, आप अपने फैक्ट्री में क्या क्या दोगे, वेजेस के बाद कैरेज, कैरेज, कैरेज के बाद क्या हो सकता है, फ्रेट, क्या हो सकता है, फ्रेट, फ्रेट, मैंने क्या लिख दिया ये, फ्रेट, दोनों एक ही चीजें हैं। और इसके साथ साथ और क्या हो सकता है, पावर। तो ये सब याद करो, ये सारी चीजें हमारे कहां पे खर्चे इस्तेमाल होते थे, फैक्ट्री के अंदर। तो ये सारे खर्चे फैक्ट्री में इस्तेमाल होने वाले हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा आप। और फैक्ट्री में इस्तेमाल होने के साथ साथ और भी खर्चे हैं, मेरे पास जगह नहीं है। आप बोलोगे सर ऑक्ट्री भी बताया था, आप बोलोगे सर आपने फिर इंपोर्ट ड्यूटी भी बताया था, आपने कोल भी बताया था, आपने फ्यूल भी बताया था, आपने मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस भी बताया था। तो बिल्कुल मैंने बताया तो था, और मेरे पास जगह ना होने के कारण मैं नहीं लिख रहा यहां पे, ठीक है। अब इसके बाद यहां पे हम एक और पॉइंट को ध्यान रखना है, मैं अलग मार्कर से लिखता हूं, काफी बच्चे भूल जाते हैं।
आप भूल जाते हैं, मैं यहां पे लिखता हूं बाय और बाय क्लोजिंग, क्लोजिंग स्टॉक। ओहो सर अलग मार्कर से क्यों? इसके पीछे राज है, अभी क्वेश्चन खत्म होने दो तो राज बताऊंगा इस क्लोजिंग स्टॉक का। अभी बस हमने क्लोजिंग स्टॉक यहां लिखना लिखना है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब जल्दी से जल्दी हमारा ट्रेडिंग अकाउंट बन गया और इधर जो भी आंसर निकलेगा, और आंसर जो भी निकलेगा इधर निकला तो ग्रॉस प्रॉफिट, ग्रॉस प्रॉफिट, हरी बत्ती जल गई, हरे मार्कर से लिखा है। और अगर लॉस हुआ तो क्या होता है, रेड लाइट, इसलिए इसको मैं नुकसान को रेड से लिख देता हूं, बाय ग्रॉस लॉस। इस साइड आया तो ग्रॉस लॉस। फॉर्मेट देखो, हम बेसिक चीजों को अगर समझ जाए ना तो क्वेश्चन करने में कोई दिक्कत ही नहीं होगी, ठीक है। तो देखिए बन के तैयार ट्रेडिंग, कितने लाइन छोड़ना है यहां से यहां तक मैं लिख भी देता हूं। अब इसको किस मार्कर से लिखें, इसमें ट्रेडिंग में कितने लाइन छोड़ना है मैं यहां लिख रहा हूं, आप नोट कर लेना। बस ज्यादा से ज्यादा आपको 11 से 12 लाइन ट्रेडिंग के लिए रजिस्टर में छोड़ना है, ठीक है। उसके नीचे तो फटाफट एंड तक ले जाओ किसको, P&L को। अब ये प्रॉफिट एंड लॉस, यहां पे कौन से खर्चे लिखे जाते हैं, यहां पे खर्चे लिखे जाते हैं कौन से, जल्दी बताओ कौन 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 से खर्चे लिखे जाते हैं, बताइए जल्दी फटाफट, कौन से खर्चे लिखे जाते हैं। हाँ जी, यहां पे जो खर्चे लिखे जाएंगे वो लिखे जाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस के, बिल्कुल ठीक जवाब। यहां पे लिखा जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर ऑफिस के खर्चे। तो अगर देखो ये हमारा ग्रॉस प्रॉफिट है, अगर हमारा ग्रॉस प्रॉफिट आया तो हम लिखेंगे इसे, ये वाला यहां आ जाएगा चल के, ये ग्रॉस प्रॉफिट यहां आ जाएगा और यहां लिखा मैंने बाय ग्रॉस प्रॉफिट, प्रॉफिट ये यहां लिख लिया, ठीक है। अगर इन केस लॉस हुआ, मैं लिखूंगा नहीं, लॉस लिखने का मन नहीं कर रहा मेरा, मैं लिखूंगा नहीं, इन केस ऑफ लॉस हुआ तो इधर आ जाएगा, बस यहां छोड़ देते हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। याद होगा मैंने क्या कहा था कि जो ग्रॉस प्रॉफिट है वो सारा का सारा हमारा यहां यूज होगा, जितने भी ग्रॉस प्रॉफिट है वो सारा का सारा हमारा P&L में यूज होगा और ग्रॉस लॉस को भी यूज करेंगे, ठीक है जी, ओके सर, ठीक है। चलिए यहां पे क्या लिखेंगे, ऑफिस के खर्चे जैसे कि सैलरी, जैसे कि सैलरी, और क्या लिखेंगे जैसे कि Commission paid, commission paid, मैंने लिमिटेड एक्सपेंस लिखूंगा क्योंकि स्पेस नहीं है, बाकी आपको पता है। और क्या लिखेंगे? डिस्काउंट। और क्या लिखेंगे? डिस्काउंट। और क्या हो सकता है? बेड डेट्स, बेड डेट्स। और क्या हो सकता है? टेलीफोन का खर्चा, टेलीफोन एक्सपेंस। और क्या लिखा जाएगा? और लिखा जाएगा टेलीफोन एक्सपेंस के बाद और लिखा जाएगा और क्या? डिस्काउंट, वो तो लिख दिया, इंटरेस्ट। और एक खर्चा मैंने बताया था कि लगता कैसा है कि ट्रेडिंग में जाएगा लेकिन जाता कहां है, हमारा P&L में चले जाता है, जिसका नाम क्या है? Trading expense, trading expense. और क्या होगा जी? और होगा यहां पे, और क्या होगा, क्या होगा ट्रेडिंग एक्सपेंस के बाद? जर्नल एक्सपेंस। वही मैंने एग्जाम्पल लिया था ना, चाय, दूध, चाय की पत्ती, जर्नल एक्सपेंस, छोटे मोटे खर्चे। और क्या हो सकता है? और हो सकता है हमारा, और हो सकता है डेप्रीशिएशन। मैं DEP डाल देता हूं यहां, डेप्रीशिएशन। डेप्रीशिएशन क्या होता है? जब किसी एसेट्स के वैल्यू में गिरावट आ जाती है तो उससे क्या बोलते हैं हम? डेप्रीशिएशन लगाना बोलते हैं। जैसे मान लो मेरा कैलकुलेटर एसेट्स है, अब ये मैंने 200 रुपए का खरीदा था, आप लोगे 250 का? बताओ खरीदोगे 250 का? मैं कोरियर भी कर सकता हूं इसको, अगर 250 का खरीदोगे तो। नहीं खरीदोगे आप बोलोगे सर 50 रुपए में दे दो। ओहो, 200 रुपए का सामान की 50 वैल्यू लगा दी, तो जो 150 रुपए है वो क्या है? डेप्रीशिएशन। ठीक है सर, कुछ इनकम भी है। इनकम क्या क्या हो सकता है? Same discount receive, discount receive. और क्या हो सकता है? कमीशन रिसीव, कमीशन रिसीव। और क्या हो सकता है हमारा? Rent receive. Sir सबके आगे रिसीव वर्ड लगाना है? नहीं, अगर आप क्रेडिट में लिख रहे हो ना, सिर्फ मैं यहां डिस्काउंट भी लिख दूं ना तो एग्जामिनर बहुत समझदार है, उसे हमें वो समझ जाएगा कि डिस्काउंट क्रेडिट में लिखा है, इसका मतलब वो इनकम वाला ही है। तो रिसीव वर्ड लगाना है लगाइए, नहीं लगाना मत लगाइए।
और क्या हो सकता है हमारा, और भी अलग से डिविडेंड रिसीव वगैरह हो सकता है हमारा यहाँ पे। चलिए ये मैंने एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया, और किसका एग्जाम्पल है, और इसके नीचे हम दो लाइन लगाएंगे, इसका मतलब अकाउंट is close. ठीक है, यहां पे हमने लिखा ये टोटल, यहां पे लिखा ये टोटल। अब इस साइड और भी देखो, यहां पे मैं और भी बताऊं क्लियरिटी में ना, तो यहां बड़े सारे एक्सपेंस आ सकते हैं, मैं बता सकता हूं अभी कितने सारे एक्सपेंस आएंगे, लेकिन मैंने स्पेस नहीं है, लिखा नहीं। बाकी मैं फॉर्मेट आपको दूंगा, अब मैं बोल देता हूं, आप समझ जाना। जिसको जो है मैं वीडियो तो आपको मिलेगा ही प्ले स्टोर में, और प्ले स्टोर में देखने आपको जो एप्लीकेशन है वहां मिल जाएगी, उसके बाद आराम से आप नोट कर सकते हो। और क्या क्या खर्चा आ सकता है, जैसे यहाँ पे खर्चा आ सकता है हमारा कैरिज आउटवर्ड, है ना, कैरिज आउटवर्ड, इनवर्ड कहाँ आएगा यहाँ, कैरिज आउटवर्ड यहाँ। इसके बाद क्या आ सकता है, एडवर्टीजमेंट, एडवर्टीजमेंट करते हैं ना हम, जैसे जैसे मैं ऐड कर रहा हूं तो वो मेरे लिए खर्चा है, तो वो यहाँ आ जाएगा। और क्या आ सकता है हमारा, और हो सकता है हमारा आपका एक एडवर्टीजमेंट राइट ऑफ भी होता है, वो भी यहाँ पे हमारा आएगा। और भी बड़े सारे खर्चे हैं, मेरा बिजली का बिल, इलेक्ट्रिसिटी बिल, ये भी, मार्कर, पेन, नोट्स, तो ये सब स्टेशनरी का खर्चा है, वो भी यहाँ आएगा। और क्या आ सकता है, बहुत सारे एक्सपेंसेस है, वाटर बिल भी यहाँ आ सकता है। तो मैंने बस समझाने के लिए इतने से पॉइंट लिखे हैं, आप ये मत समझिएगा कि बस इतने में ही खत्म हो जाएगा। हाँ, मिसलेनियस इनकम, अभिषेक कहता है मिसलेनियस इनकम, एडवर्टीजमेंट, बहुत अच्छे, सभी बच्चे बिल्कुल ध्यान से पढ़ रहे हैं। अब यहां पे हम लिखेंगे net profit to net profit, net profit, net profit, तो नेट प्रॉफिट यहां आएगा और ये बैलेंसिंग फिगर होगा। और यहां पे आपको सिर्फ नेट प्रॉफिट नहीं लिखना, इसको मैं पूरा लिख देता हूं जो आपको यूज करना है। नेट प्रॉफिट ट्रांसफर, TF लिखना हूं, transfer to capital account, to capital account. और इस साइड क्या आ सकता है, लॉस। अरे भाई लॉस तो रेड मार्कर से लिखेंगे, बाय नेट लॉस। इधर क्या आ सकता है हमारा, नेट लॉस। इसके आगे ट्रांसफर ट्रांसफर छोड़ देते हैं, ठीक है। ये बन के तैयार हो गया ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस। इसके बाद मेरे पास बैलेंस शीट की भी तैयारी करते हैं। तो देखो जो नेट प्रॉफिट यहां आया ना, ये नेट प्रॉफिट कहां जाएगा, कहां जाएगा, यहां आ जाएगा। तो यहां पे आ गया नेट प्रॉफिट, इसमें ऐड हो जाएगा नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट। लेकिन सर अगर लॉस आया तो क्या होगा, लॉस के लिए क्या करेंगे, लॉस माइनस हो जाएगा, नेट लॉस।
Okay, loss minus profit add, बिल्कुल ये सारी चीजें हमने कहीं ना कहीं करी हुई भी है, मुझे याद आ रहा है। और इसमें से माइनस करेंगे ड्राइंग। अच्छा ड्राइंग, एग्जामिनर ड्राइंग बताएगा नहीं आपको। और नोट लिखिए, क्या नोट लिखें ड्राइंग के ऊपर? चलिए ड्राइंग, ड्राइंग किसे किसे बोला जा सकता है? पॉइंट नंबर 1, इनकम टैक्स बोलेगा वो। अगर आपको इनकम टैक्स बोला जाए तब भी ड्राइंग ही है। उसके बाद point number 2, insurance, life insurance, life insurance बोला जाए तो वो भी ड्राइंग ही है, ये याद रखिएगा। नंबर 3, उसने क्या करा, गुड्स यूज, गुड्स यूज, अगर आपको बोलता है कि उसने गुड्स यूज करा है तब भी ड्राइंग है। और क्या हो सकता है क्वेश्चन में बोले कि उसने क्या करा, अपने बेटे का ट्यूशन का फीस, अपने चाइल्ड का, सन का ट्यूशन का फी पेड करा, तो वो भी बिजनेसमैन के लिए क्या होगा, ड्राइंग होगा। तो आपको हो सकता है सीधा ड्राइंग भी दे दे, और ऐसा भी पॉसिबल है कि आपको जो ड्राइंग है वो सीधा ना दे के आपको कुछ अलग से पॉइंट देते। जैसे मैंने बोला इनकम टैक्स, लाइफ इंश्योरेंस। अब बोलोगे सर इसको समझा तो दो, इनकम टैक्स देखो, इनकम टैक्स कौन पेड करेगा, मैं कमाऊंगा तो मैं पेड करूंगा, बिजनेस थोड़ी पेड करेगा। बिजनेस का टैक्स अलग होता है, हमारा पर्सनल। तो मैंने अगर बिजनेस से निकाल के दे दिया तो ड्राइंग। लाइफ इंश्योरेंस, अब बिजनेस मरता नहीं है, मैंने देखा है बिजनेस में आग लगने के बाद फिर मैंने देखा दुकान वैसे के वैसा ही है, मतलब दोबारा बना लिया, तो मरा थोड़ी ना बिजनेस। तो लाइफ किसकी होगी, मालिक की। तो मालिक अपना इंश्योरेंस कराएगा तो उसे हम बोलते हैं लाइफ इंश्योरेंस। और अपना जब भी मैं कुछ करवाऊंगा, जब भी मैं अपना पर्सनल फायदा सोचूंगा, वहां पे हमारा ड्राइंग आ जाता है, ठीक है ना। ऐसे ही मैंने सोचा, मान लेते हैं कि चाइल्ड के फीस, मैंने ट्यूशन फी के लिए पैसे निकाल लिए, तो वो भी क्या माना जाएगा, ड्राइंग माना जाएगा, ठीक है। कैपिटल्स माइनस, ठीक है, डॉली कह रही है कैपिटल माइनस, बिल्कुल ठीक। अब इसके अंदर क्या आएगा, लाइबिलिटी। ये बेसिकली जो ये होता है ना, इसको हम ऑनर फंड बोलते हैं। मैं कुछ अलग से भी बातें बता रहा हूं, इस सिलेबस से कोई लेना देना नहीं है। ऑनर फंड भी बोला जाता है, मैं इस अलग से बातें बता रहा हूं। उसके बाद क्या आएगा, क्रेडिटर क्रेडिटर, और क्या आएगा? बिल्स पेबल। इसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे सर क्रेडिटर क्या होता है, बिल्स पेबल क्या होता है, हम क्योंकि डिटेल में चैप्टर को करने वाले हैं। जरूर हम 45-50 डेज में हम सिलेबस खत्म करेंगे, लेकिन कहीं भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि कुछ टॉपिक छूट गया, एक्स्ट्रा जरूर कराऊंगा, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद बैंक लोन, बैंक लोन, इसके बाद बैंक लोन के बाद आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, कोई भी हो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। सर कोई example, outstanding salary, outstanding wages, outstanding carriage, बहुत सारे हो सकते हैं। और क्या आ सकता है? एडवांस इनकम, एडवांस इनकम। अच्छा सर और क्या आ सकता है? जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व। तो और क्या आ सकता है? बैंक लोन तो लिख दिया। ये सारा हमारा क्या है? लोन है, ठीक है। इस साइड में क्या आ सकता है? इस साइड में आएगा हमारा मशीनरी और फर्नीचर, मशीनरी और फर्नीचर, फर्नीचर, फर्नीचर के बाद क्या आ सकता है? बिल्डिंग। और क्या क्या एसेट्स होता है? कैश। और क्या एसेट्स होता है? बैंक। और क्या एसेट्स होता है? डेटर। और क्या एसेट्स होता है? Bills receivable. बहुत है, मैं तो लिमिटेड लिख रहा हूं यहां पे। एक लाइव स्टॉक होता है। एक आज 11th के स्टूडेंट का एग्जाम था, क्वेश्चन पूछा गया कि लाइव स्टॉक के आप एग्जाम्पल बताइए। क्वेश्चन पूछा गया लाइव स्टॉक के आप एग्जाम्पल बताइए। अच्छा, तो एक नंबर का क्वेश्चन, तो आप बताइए लाइव स्टॉक का कोई एग्जाम्पल, देखते हैं कौन कौन बता सकता है लाइव स्टॉक का कोई एग्जाम्पल। चलिए मैं बता देता हूं, ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए लाइव स्टॉक का, क्योंकि हाँ लाइव स्टॉक का अगर मैं एग्जाम्पल बताऊं तो लाइव स्टॉक का एग्जाम्पल है, जैसे कि मान लेते हैं मेरे पास कोई भी एनिमल हो वो सारा लाइव स्टॉक है। जैसे मेरे पास कोई डॉगी है वो भी लाइव स्टॉक है, मेरे पास हॉर्स है वो भी लाइव स्टॉक है, मेरे पास अगर मान लो कि डोंकी है वो भी लाइव स्टॉक है। ये मैं करूंगा क्या, देखो हॉर्स भी काम आता है, जैसे मान लेते हैं जिसका काम ही है शादी वगैरह का बैंड बाजे का काम है, तो उसमें तो हॉर्स का काम ही है। अगर मैं हॉर्स रेस करवाता हूं तो वो मेरे लिए तो स्टॉक ही है। सेम क्या हो सकता है हमारे लिए, मंकी हो सकता है, जिसका काम सर्कस वगैरह का है उनके लिए लाइव स्टॉक है, ठीक है ना। चलो इतने एग्जाम्पल तो बहुत दे दिया मैंने, आप भी बोलोगे कितना बोलते हो। अब इसके अंदर ये आ गया, और क्या आ सकता है यहाँ पे, एक्रूड इंटरेस्ट। सर ये क्या होता है एक्रूड इंटरेस्ट? इंटरेस्ट जो हमने कमा तो लिया लेकिन मिला नहीं। मैंने आपको 10,000 लोन दे रखा है, पता है आपको, 10,000 लोन दिए मैंने आपको और ब्याज 2 महीने से नहीं दे रहे। दोगे या नहीं दोगे? मैं लूंगा आपसे, आज नहीं तो कल ले लूंगा, तो वो ब्याज मेरा सिंपल ब्याज नहीं है, वो है एक्रूड इंटरेस्ट, मुझे मिल जाएगा, तो इसलिए मेरे लिए क्या है, एसेट्स है, ठीक है। एक्रूड इंटरेस्ट के बाद बस इतना ही काफी है। और एक मैंने बताया क्लोजिंग स्टॉक के बारे में, और क्लोजिंग स्टॉक आ जाएगा बाय साइड में, by closing stock, closing stock, ठीक है। इसके ऊपर स्टार मैंने बोला, इसको मैं बताऊंगा और अच्छे से समझाऊंगा और फिर डिस्कस करेंगे डिटेल में। नाउ अब हमारे पास इतने सारे इंफॉर्मेशन गिवन है, trading and profit and loss account for the year ending जो भी है, ये हमारा ट्रेडिंग अकाउंट है, ये P&L है और ये बैलेंस शीट है। बच्चे मैं आज के लिए इतनी से ही क्लास, मैं तो सोच रहा था 1 घंटे लूंगा, लेकिन वीडियो के चक्कर में, इंटरनेट के चक्कर में लेट हो गया। बाकी मैं क्लास कल तो लूंगा और कल कोशिश करूंगा कि मैं पूरे 1 घंटे से ज़्यादा की क्लास लूं, क्योंकि इसके बाद भी मेरी एक 10 बजे और है BCom फाइनल ईयर की क्लास है मेरी एक, तो उसको भी लेना बहुत ज़रूरी है, तो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करें। बाकी आपको ये वीडियो जिसने कोर्स परचेज कर रखा है वहां पे देखोगे तो फाइनल अकाउंट 1 के नाम से सबसे नीचे कोर्स परचेज किया है, सबसे नीचे देखोगे तो एकदम HD quality में आएगा, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मैं 2 टाइम पे वीडियो को रिकॉर्ड करता हूं, एक मेरे कैमरे में भी हो रहा है, एक यूट्यूब। यूट्यूब तो इंटरनेट का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं तो कैमरे पे करता हूं, कैमरे में रिकॉर्ड करके अपलोड कर देता हूं, ठीक है। ठीक है बच्चे, मैं अब ओके, तो आपको इतना सा ही अभी फिलहाल के लिए इसे नोट करिए अच्छे से, और मैं नोट करने के लिए 5 मिनट देता हूं। नोट अच्छे से साफ साफ सुंदर सुंदर राइटिंग में करिएगा। मैं थोड़ा सा ओवरव्यू क्विकली दे दूं। ग्रॉस प्रॉफिट निकला, यहाँ ट्रांसफर हो गया, यहाँ से नेट प्रॉफिट निकला, यहाँ ट्रांसफर हो गया। इसके बाद सारे लाइबिलिटी लिखे, एसेट्स, ये दोनों साइड ऑलवेज क्या आएगा हमारा, इक्वल आ जाएगा। यहाँ पे हमारे सारे डायरेक्ट एक्सपेंस है, यहाँ पे इनडायरेक्ट एक्सपेंस है, ठीक है, बस ज्यादा नहीं। परचेज रिटर्न को क्या बोलते हैं, रिटर्न आउटवर्ड, और सेल्स रिटर्न को बोलते हैं रिटर्न इनवर्ड। ड्राइंग को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से बोला जा सकता है। इनकम टैक्स भी बोलेगा तो क्या है, ड्राइंग है। इंश्योरेंस क्या है हमारा, ड्राइंग है। गुड्स यूज भी हमारे लिए क्या है, ड्राइंग ही है, अलग अलग नाम से। और ड्राइंग बोले तो मुझसे क्या पूछ रहे हो, आपको भी पता है ड्राइंग बोले तो ड्राइंग ही है। चलो ठीक है, फटाफट अभिषेक का क्वेश्चन आया कि sir why use closing stock in the balance sheet. मैंने इस पे देखो अभी वो स्टार लगाया है, ये सारे इफ और बट। वैसे थोड़ा बता दूं, हमारे गोडाउन में माल पड़ा है वो एसेट्स ही तो है, तो इसलिए तो बैलेंस शीट में ही जाएगा। हालांकि मुद्दा बैलेंस शीट में ही जाने का है, यहाँ तो हम लिख देते हैं, मेन यहाँ समझाना है कि क्यों आता है। ठीक है अभिषेक, चलिए इसको आप नोट करिए ताकि मैं फाइनल ईयर के बैचेस की तैयारी कर पाऊँ। Thank you so much student, मिलते हैं कल नेक्स्ट क्लास में। अच्छे से आप पढ़ाई करिए और अच्छे से पूरी नींद लीजिए। रात को ज़्यादा देर जगना नहीं है, इसलिए 9 बजे क्लास रखा, नहीं तो मैं 10 बजे रखने वाला था। और होम जो मैंने नोट करवाया सुंदर सुंदर राइटिंग में आपको नोट करना है, ठीक है, ताकि आगे भी ये काम आ पाए। Thank you so much.